एक आदमी जिसका हार्ट फेल हो गया था उससे ट्रांस्प्रांट की जरूरत थी एक एकसिडन्ट की वज़े से उसे हार्ट मिल जाता है अब जिस आदमी का एकसिडन्ट हुआ था उसके वाइप में वो इंटरस्टेड हो जाता है इसी के पैरलल में जिस आदमी की वज़े से एक्सिडेंट हुआ ये भी स्टोरी में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हलो फ्रेंज आज मैं आपको 21 ग्रैम्स ये 2003 की एक हॉलिवड मूवी एक्स्पेन करने वाला हूँ अगर आपका वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बिना किस से उसके सारी आदत छूट गई है अपने पार्टनर के लिए वह बहुत ही थैंक्फूल है इसे के पैरलल में उसका हजबंड जिसका नाम मैं माइकल या अपनी बेटियों के साथ हैंग आउट कर रहा था अगली सीन में हमारा और एक मेन गारिक्टर हमसे इंट्रोडिस होता है इसका नाम में जैक जैक एक ट्रांसपोर्ट कंपनी में काम करता है वो पहले बहुत इलीगल चीज़े किया करता था पर अब वो गौड पर भिलीव करता है एक लट का जो अभी इलीगल चीज़े करता है उससे वह समझा रहा था कि तुम्हें गौड का विजश करना चाह तो मैरी इस बात से बहुत हार्ट ब्रोकन थी वो इसके साथ पूरी लाइफ बिताना चाहती थी अपनी फैमिली बढ़ाना चाहती थी अब पॉल इस हालत से है तो डॉक्टर से बुछती है क्या आर्टिफिशली ओ प्रेगनेंट हो सकती है डॉक्टर ने मैरी की हिस्ट्री ली तो उसका पहले ऑपरेशन हो चुका था डॉक्टर कहते हैं हमें पहले तुम पर ऑपरेशन करना पड़ेगा इसके बाद हमें कर सकते हैं जिस तरीके की पॉल की कंडिशन है इस कंडिशन में उसे स्मोकिंग नहीं करना चाहिए पर फिर भी उस्मोकिंग कर रहा था उसक ने कहा था कि जैक को उसके सारे टाटू जगरा कवर करने पड़ेंगे पर जैक का एक टाटू नेक पर भी है जिसे वह कवर नहीं कर सकता यह सारी प्रॉब्लम उसी की वज़ेस हुई थी जैक फिर डिसपॉइंटेड होकर वहां से चला जाता है वो घर पर आया और उसका मोड तो दूसरा गाल आगी करना चाहिए वो जबर्दस से अपने बेटे को उसकी डॉक्टर को मारने के लिए गयता है उसकी वज़े से घर में सब लोग बहुत डर गए थे इसके बाद नेक सेन में पॉल और उसकी वाइफ मेरी ये दोनों डिसकस कर रहे थे मेरी अपने जॉब बहुत आया उसे किस करने लगता है आज पॉल उसके साथ इंटिमेट होना चाहता है पर मेरी उसे मना करती है कहती है तुम्हारी सैंपल की मुझे जरूरत है यानि कि आर्टिफिचली वो प्रेइनर्ट होना चाहती है इस वाज़े से पॉल को हस्पिटल में जाकर सैंपल द सैंपल देने के लिए आये हुए थे डॉक्टर पॉल को समझाता है कि तुम्हारी बेबी को देखने के लिए शाहिद तुम जिंदा ना रहो क्या फिर भी तुम्हें करना चाहते हो पॉल है सिर्फ मैरी के लिए करना चाहता था नेक से नम देखते हैं कि जैक बहुत ही शौ जहां आपर एक्सिडन्ट हुआ था यह जगा वो देखकर आई हॉस्पिटल में भी पुलीस को क्या पता है क्या नहीं इस सब उसने इंक्वारी कर ली किसी को भी जैक के बार में पता नहीं था हम ऑस्पिटल में देखते हैं कि जब क्रिस्टिन अब आपर पहुचिए तो डॉक्टरों से बात करते हैं उसकी दोंओ डॉक्टरस की डेथ हो छुँकी थी और इसका हजबन यह बहुत क्रिटिकल कंडिशन में था उसके ब्रेन में बहुत सारी ब्लीडिंग हो गई थी इसके बाद एक दो दिन गुजर चुके थे क्रिष्टिना का हजबन ये रिस्पॉंसिव नहीं था डॉक्टरों से कहते हैं तुम्हारा हजबन ब्रेंडेड है हम उसके लिए कुछ भी कर नहीं सकते हैं पर तुम किसी और की जान बजा सकती हो वो माइकल का हार्ट पॉल को देने की बात कर रहे थे क्रिष्टिना बहुत रो रही थी पर अपने आपको समालने के बाद वो भी इसके लिए मान गी बीच रात पॉल और मेरी को कॉल आया है और जल्दी से हॉस्पिटल रोग पहुच जाते है उसको ऑपरेशन सक्षेस्फूल हो जाता है उसे हार्ट मिला इसके लिए वो बहुत ही थेंगफूल था वो कहता है कि मैं डोनर की फैमिली से बात करना चाहत हो डॉक्टर कहते हैं तुम इस तरीके से उनसे बात नहीं कर सकते है तुमने थैंक्यू नोट दे सकते हो पॉल किसी की भी मानने वालो मैंसे नहीं था उसने डोनर की फैमिली को जानने के लिए एक प्राइवेट डिटेक्टू को हायर कर लिया उसे उसे क्रिस्टिना के बारे में पता जा जाता है उसके लिए उसे बहुत बुरा लगा क्रिस्टिना क्या करती हो कहा जाती है इस सब के बारे में उसे पता था एक दिन क्रिस्टिना जब स्विमिंग करने के लिए आई हुई थी तो उसे अप्रोच करता है वो उसे बुछता है क्या तुम्मारे शोल्डर पर जरा चोट आई थी तुम स्विमिंग करते करते जरा लिम करते हो उसे बेटर स्विम करने के लिए उसने जरा गाइड कर दिया वो लंच कर रही थी तो पॉल उसे बोचता है कि मैं भी तुम्हें जॉइन कर सकता हूँ क्रिश्टिना इसमें इंट्रेस्टेड नहीं थी पॉल यासे जा रहा था पर फिर से वापस आता है कहता है आके ले खाना किड्नियों के लिए अच्छा नहीं होता क्रिश्टिना थोड़ा सा इस पर हसती है पर फिर भी वो इंट्रेस्टेड नहीं थी अपने हस्बन के जाने के बाद वो बहुत जादा डिस्टरब है रावत में उसे उसकी बहुत याद आई वो पहले जिससे ड्रग्स बाय करती थी उसे वो फिर से कॉल लगाती है पर एक सेकन में अपना माइन उसने चेंज कर दिया नेक्सीन में हम देखते हैं कि पुलीस को अभी भी चैक के बारे में कुछ भी पता नहीं था पर वो बहुत ही जादा गिल्टी में हसुस करता है अपनी वाइफ से कहता है कि मुझे अपने आपको पुलीस के हवाले कर देना चाहिए उसकी वाइफ कहती कि प्लीस ऐसा कुछ भी मत करो तुमारे बारे में किसी को भी कुछ भी नहीं पता और तुमारी एक्चल ड्यूटी हमारे पास है मुझे तुमारे बच्चों को तुमारी बहुत जरूरत है पॉल के ट्रांस्प्रांट के बाद मेरी बहुत ही खुश थी उसने अपने सब फ्रेंड्स को इन्वाइट करकर एक पार्टी रखी इस पार्टी में वो अनांस करती है कि बेबी के लिए हम ट्राय करने वाले सब उनके लिए बहुत ही एक्साइटेट थे रात में पॉल ने मेरी से बात की कहा कि अब बेबी के लिए हमें जारा सोचना पड़ेगा एक बड़ा डिसीजन है जैक बहुत ही जादा गिल्टी में सुस कर रहा था उसकी वाइब के समझाने के बावजूद वो अपने आपको पुलिस में दे देता है क्रिस्टिना के हस्बंड के मिमोरियल पर बहुत सारे लोग आय हुए थे यहाँ पर क्रिस्टिना के फडरेंड को जैक के बारे में पता था उसकी फडरेंड उसे समझाती है कि तुम्हें जैक पर चार्जस प्रेस करने चाहिए क्रिस्टिना ऐसा कुछ भी करना नहीं चाहती थी उसकी फ्रेंड ने उसे फोर्स किया तो रोने लजाती है कहती है मेरा कुछ भी करने से मेरा हस्बंड मेरी डॉर्टर इव वापस ने आएंगे पेसब करने का पॉइंट क्या है अगले दिन पॉल और मेरी ये डॉक्टर के पास आये थे पॉल डॉक्टर से पुछता है मेरी की प्रेइटन होने की चांसेस क्या है डॉक्टर कहती कि पहले उसका आबर्शन हुआ था तो इस बार उसे चांसेस बहुत ही कम है पर पॉल को आबर्शन के बारे में कुछ भी पता नहीं है मेरी ने उससे बात छुपाई तो इससे वो बहुत जादो गुस्ता हो जाता है उसने मेरी से कहा कि बहुत सालों से हमारी बीच में कुछ भी नहीं था हम अब ये नाटक नहीं कर सकते एक्चुल में मेरी पॉल की कंडिशन देखकर फिर से उसके पास आई थी वो गहती कि तुमारे लिए दूसरा कोई भी नहीं आता पॉल कहता है कि तुम अकिली थी इसलिए आई ये बात सुनकर मैरी रोने लग जाती है पॉल को भी बुरा लगा उसे गले लगा लेता है नेकसिन में हम जैक को जेल में देखते है उसका रेवरेंड उसे मिलने के लिए आया हुआ था पर अब वो गॉड बाए बिलीव करता है या नहीं इसे वो क्वेस्चन कर रहा था उसे लगता है कि अगर गॉड सचमूच में होता तो उसके हाथों महसुम लोगों की डेथ नहीं होती जैक ने फिर ब्रीजन में सुसाइड करने का भी ट्राइक किया पर वो फेल हो जाता है एक रात क्रिश्चिना बहुत ही डिस्टरब थी वो एक कलब में गई और वहां अपने लिए ड्रग्स बाए कर लेती है जैक उसके बारे में और भी जानना चाता था तो उसका पीछा करते करते वो भी यहां आया हुआ था क्रिश्चिना बार में बहुत जादा ड्रंग हो गे वो बाहर आकर अपनी गाड़ी भी चला नहीं सकती थी उसने गाड़ी को थोड़ा सा ठोक दिया उसे समालने के लिए बॉल भी उसके पास आता है बार डेंडर उसे इस तरीके से ड्राइव नहीं करने दे सकता था तो पॉल ने क्रिश्चिना से चावी ली कहा मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ मैं तुम्हें घर पर छोड़ देता हूँ उसने उसे घर पर छोड़ा गाड़ी में ही सुला कर वो बहाँ से चला जाता है नेक्सिन में जैक से मिलने के लिए उसकी वाइफ आई हुई थी वो कहती है हम दुमारे लिए कोर्ड में लड़ रहे है तुमने जान बुझ कर नहीं किया था ये कितना भी एक्स्पेंस यो उससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता इसके बाद एक वीक चला कया था क्रिस्टिन अपने स्विमिंग लेशन पर थी तो पॉल फिर से उसके पास आता है बारिश की वज़े से वो बाहर टैक्सी का वेट कर रही थी तो पॉल कहता है भी तुम्हें घर तक लिफ्ट दे सकता हूँ उसे मना करती है पॉल कहता है एक वीक पहले बार से घर तक मैंने तुम्हें लिफ्ट दी थी क्रिस्टिन अपने फिर इसके लिए मान गई उसे पुछता है क्या तुम मेरे साथ लंच करना चाहती हो वो गहता है कि वेसे भी तुम लंच करने ही वाली हो और अकेले खाना ये किड्नियों के लिए अच्छा नहीं होता इस बार वो फेस्टिन कर इसके लिए मान जाती है पॉल जब घर जा रहा था तो अचानक से उसे उल्टिया आने लग जाती है इसके बारे में उसने डॉक्टर से कंसल्ट किया उस पर थोड़े टेस्ट हुए और डॉक्टर ने उसे बताया तुमारा हार्ट अब मैस नहीं कर पाया अगर पॉल ने इस बात को निगलेट कर दिया तो कुछ दिनों में उसकी डेथ हो सकती है डॉक्टर कहते है तुम अब हॉस्पिटल में एड्मिट हो जाओ हम तुमारे लिए फिर से और एक हार्ट डूंडेंगे पॉल को पता था कि अब उसे फिर से हार्ट नहीं मिलने वाला वो डॉक्टर को हस्पिटल में रहने से मना कर देता है अगर उसे मरना ही है तो अपना फ्रीडम एंजॉय करकर उमरीगा इसके बाद नेक सीन में जैक की वाइफ ने उसे जेल से छुड़ा लिया है जैक ही नहीं चाहता था वो अपनी गलतियों के सजा भूगतना चाहता है वो जब घर पर आया तो उसके बच्चे उसे गले लगा लेते है अब उसे फिर से फैमिली के पास वापस आकर अच्छा लग रहा था इसके बाद नेक सीन में हम क्रिस्टिना और पॉल की डेट देखते है पॉल एक्चुल में एक मैथमेटिशन है क्रिस्टिना को समझा रहा था इन नंबर से हम बहुत सारी चीज़े प्रिडिक कर सकते है नंबर सहमें बताते हैं कि दो लोगों का एक टाइम पर एक जगा पर मिलना इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होती है हमारे मिलने के पीचे बहुत सारे reason हो सकते है क्रिश्टिना को भी उसकी बाते अच्छी लगी आज के उनकी date अच्छी गई थी क्रिश्टिना ने उसे अपने घर में invite किया घर में पॉल ने क्रिश्टिना की family की सारी photos देखी अचानक से उसे फिर से हार्ट की तकलिफ होने लग जाती है वो यहाँ से जाने लगता है पर उसने क्रिस्टिना से का मैं तुम्हें बहुत जादा लाइक करता हूँ पिछले बहुत टाइम में मैंने इतना किसी को भी लाइक नहीं किया क्रिश्टिन उसे जूट कह देती है कि मैं मैरिड हूँ पॉल फिर वहाँ से चला गया रात में पाइफ के साथ था और अचानक से रोने लग जाता है वो गहता है कि जब मैंने उस आदमें को हिट किया उसकी डॉटर मुझे देख रही थी जैसे को मुझे से हेल्प मांग रही हो और मैं वहाँ से चला गया शायद मुझे उसे बचा सकता था एक गिल्ट उसे खाये जा रही थी एक दिन वो अपने बच्चों के साथ था उसकी डॉटरों से कहती है स्कूल में मुझे बताय जा रहा था तुमने एक फैमिली को मार दिया है कैस सच है जैक का वेटा कहता है कि उसने उन्हें मार दिया इस बात से जैक को बहुत जादा गिल्टी लगा वो फिर डारेक्ली घर छोड़कर चला जाता है एक रात क्रिस्टिना पॉल को कॉल करती है उसने उसे मिलने के लिए बुलाया ये बात मैरी ने नोटिस की और पॉल पर बहुत जादा कुस्था हो जाती है वो कहती कि मुझे लगा तुम बदल चुके होंगे पॉल कहता है कि हम दोनों नहीं बदले हैं वो क्रिस्टिना के पास आया उसे कहती है तुम मुझे ऐसे कैसे बता सकते हो कि तुम मुझे लाइक करते हो मेरे लाइफ में क्या चल रहा था इसके बारे में तुम्हें कुछ भी नहीं बता उसे सब कुछ बता देती है पॉल ने उसे गले लगा लिया फिर दोनों किस करने लगते है क्रिश्चिना उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी पर पॉल उसे रोक लेता है कहता है तुमारे हस्बन का हाट मुझे ही मिला है हमारे बीच कुछ भी हो इसके पहले में तुम्हें बताना चाहता था क्रिश्चिना इस बात से बहुत ज़ादा गुसा होके कRIESTIANA कै milk तुम्हें हां कर क्या रहे थे उसे मार मार कर घर से बाहर निकाल देती और पॉल राद भर घर के बाहर इंगाडी में इसोो किया क्रिश्टिना सुबा ओने पर येитуड में नोटिस करती और उसके पास हुआ है क्रिश्चिना कही थी कि तुमने ये सब किया क्यों पॉल कहता है तुमारे हस्बन ने मेरी जान बच जाई जब मुझे तुमारे बारे में पता चला तो बहुत बुरा लगा था मुझे किसी ना किसी तरीके से तुम्हें थैंक्यू कहना था जब मैंने तुम्हें देखा तुम्हें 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 से दूर नहीं रह पाया क्रिश्चिना रोने लगके पॉल उसे साहरा देता है ये दोनों फिर इंटिमेट हो गए एक दू दिनों बाद जब पॉल घर पर आया तो मैरी यहां से निकल रही थी वो बुशता है कि तुम क्या कर रही हो वो कहती कि मेरा ओप्रेशन होगा तुम्हारे बच्चे की मैं मा बनूंगे और इसके बाद मैं तुम्हारे लाइब से चली जाओंगी नेक्स दिन में हम क्रिश्चिना को देखते है कि वो एक्सिरेंट के बारे में और भी इंफॉर्मेशन निकाल रही थी उसे बता चला कि जैग अब जेल में नहीं है वो इस बात से बहुत जादा डिस्टरब होके वो ड्रक्स करने लगती है ये बात पॉल ने देखी और उसे समझाने की कोशिश करता है कि ये सब बहुत गलत है क्रिश्टना उसे कहती है कि जब जैग ने मेरी डॉर्टर को हिट किया तब उस समय वो जिन्दा थी समय अगर वो रूख जाता उसे होस्पिडल में लेकर जाता तो अभी भी वो जिन्दा होती वो ऐसे ही चला गया वो अभी भी जिन्दा है उसे मारना चाहती है वो पॉल को कहती है अगर तुम मुझे हेल्प करना चाहती हो तो उसे मारने के लिए हेल्प करो उसने उसे भी कन्विंस कर लिया इसके बाद पॉल अपने डिरिक्ट्टी उसी मिला जैक कहा है इसके वो लोकेशन ले लेता है उसने उसे एक गन भी बाय कर ली इसके बाद वो जैक जहाँ पर रुका था उस मॉटिल पर आया उस पर उसने गन लग गए कहता है कि डिजर्ट में चलो उसने उसे नीज पर बेटने के लिए कहा उसे मारने वाला था पर एक काम वो करनी बाता वो कहता है कि अब यहाँ से जितना दूर हो सके उतना दूर तुम चले जा फिरसे मुझे तुम दीखने नहीं चाहिए पॉल की हलत अब और भी जादा बिगड़ने लग गई थी थोड़े दिनों में उसकी डेथ हो जाएगी रात में उसके और क्रिष्टिना के पास जैक आया उसे कहता है कि तुम मुझे मारना चाहते थे प्लीज इस काम को कम्प्लीट कर दो वो खुद गेल्ड में अब जी नहीं पा रहा उसे मारने के लिए फोर्स करता है जैक और उसमें फाइट हो गए इस फाइट में क्रिष्टिना जैक को मारने लग जाती है उसे जान से मार देती तभी पॉल ने गन लेकर अपने आपको शूट कर दिया क्रिस्टिन अगर जैक को मार देती तो उसके लाइव भी बरबात हो जाती यह पॉल नहीं जाता था इसलिए उसे क्रिस्टिना को रोखने के लिए खुद को गोली मार ली वो फिर जैक की हेल्प लेकर पॉल को हस्पिटल में लेकर आती है पॉल को बलड की जरुएती, क्रिस्टिना उसे डोनेट कर सकती है उस पर टेस्ट वेगरा हुए, पर डॉक्टर कहती है कि इस हालत में हम तुम्हारा बलड नहीं ले सकती है तुम्हारे बलड में ड्रग्स पाए गए है जो तुम्हारे बेबी के लिए अच्छे नहीं है क्रिस्टिना को पता ही नहीं था क्यों प्रेग्नन्ट है इसके बाद पॉल की डेथ होगी पर क्रिस्टिना को उसने जीने का सहारा दे दिया है वो बहले अपने डॉक्टर के रूम में भी जा नहीं सकती थी पर मुवी के लास सीन में वो अपने डॉक्टर के रूम में उसकी सारी चीज़े देख रही थी वो अपनी लाइफ को लेकर फिर से होफूल है हम जैक को फिर से उसकी फैमिली के बास लोटता हो देख सकते है उसके वाइफ को बहुत अच्छा लगा पॉल मुवी के लास में मरते होए हमसे कहता है कि जब हमारी डेथ होती है तो हमारी बॉडी से 21 ग्रैम्स ये वेट कम हो जाता है ये हूमन सोल के बारे में वो बात कर रहा था वो पहले खुद वंडर करता था कि इस पैन का रीजन क्या है पर वो रेलाइस करता है कि लाइफ में चीज़े कितने भी बुरी क्यों ना हो पर फिर भी हम पॉजिट्व चीज़ को देख सकते है हमारे हाथ में आने वाली जो खुशी है इसके लिए हम जी सकते है इसे एक पॉजिट्व मैसेश के साथ ये मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीज़ेगा मैं बहुत सारे मूवीज लेकर आधा रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीज़े और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्यू के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये